हेलो दोस्तों, इस video में maine bataya hai yadi आपके मोबाइल में play store se कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल ना हो तो क्या करेंगे। हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके सीखें सब कुछ। तो चलिए सीख लेते हैं। Play store एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और अपनी लॉगिन आईडी के आइकन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दिए गए सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद सेकंड ऑप्शन नेटवर्क प्रीफ्रेंस पर क्लिक कर देंगे और इसके बाद app download प्रीफ्रेंस के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर दिए गए first option over any network पर क्लिक करके डन के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। ऐसा करने के बाद पेज को बैक कर देंगे और एक बार फिर से लॉगिन आईडी के आइकन पर क्लिक कर देंगे। अब दिए गए मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद अपडेट अवेलेबल के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपको चेक करना है कि कोई भी एप्लीकेशन पेंडिंग कंडीशन में ना हो। यदि कोई भी एप्लीकेशन पेंडिंग कंडीशन में हो तो दिए गए क्रॉस के आइकन पर क्लिक करके उसे क्लोज कर दीजिए। ऐसा करने के बाद इस पेज को क्लोज कर देंगे और मोबाइल के मेन्यू में चले जाएंगे। अब सेटिंग को ओपन करेंगे। सेटिंग में ऐप्स के ऑप्शन को सर्च करके इस पर क्लिक कर दीजिए और इसके बाद इस पेज में गूगल play store के एप्लीकेशन को सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद दिए गए गूगल play store के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब दिए गए स्टोरेज के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे और इसके बाद लेफ्ट साइड में दिए गए क्लियर डाटा के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसे ओके कर देंगे। इसके बाद पेज को बैक कर देंगे। अब दिए गए गूगल प्ले सर्विस के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद दिए गए स्टोरेज के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। अब लेफ्ट साइड में दिए गए मैनेज स्टोरेज के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद क्लियर ऑल डाटा के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसे ओके कर देंगे। ऐसा करने के बाद भी यदि आपके मोबाइल में कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं होता है तब हम एक सेटिंग और करेंगे। इस पेज में यूट्यूब एप्लीकेशन को सर्च करेंगे और उस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद दिए गए स्टोरेज के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब लेफ्ट साइड में दिए गए क्लियर डाटा के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसे ओके कर देंगे। ऐसा करने से यूट्यूब के ऑफलाइन download किए गए video डिलीट हो जाएंगे। अब आप कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल कर सकते हैं। Thanks for watching.